आज हम करेंगे कक्षा आठ के हिंदी के ऐठ ग्रेड अभ्यास पुस्तक के पाठ सोलह को। इस पाठ का नाम है बच्चों पथिक से। तो यहाँ पर बच्चों हम जो इसका प्रश्न क्रमांक एक है वो है पथिक से कविता में पथिक शब्द से कवि का क्या आशय है। तो यहाँ पर ये कवि जो है वो पथिक शब्द से पथिक शब्द का अर्थ पूछ रहे हैं। तो बच्चों जो व्यक्ति अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर होता है, मतलब अपने लक्ष्य की ओर बढ़ता है, उस शब्द को यहाँ पर कवि ने पथिक बोला है, ठीक है। उस व्यक्ति को यहाँ पर पथिक बोला है, ठीक है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। जो इस पाठ का प्रश्न क्रमांक दो है वो है, मानो झूम रही हो तरु भी मंद पवन के झोंकों से, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर बच्चों उत्प्रेक्ष अलंकार है। यहाँ पर हम उत्तर में लिखेंगे उत्प्रेक्षा अलंकार, ठीक है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न क्रमांक तीन है बच्चों, वो है सेना शब्द में कौन सा प्रत्यय शब्दांश लगाकर सैनिक शब्द बनाया जा सकता है। तो बच्चों हमने सेना शब्द में हमने एक प्रत्यय लगाया है, ठीक है, इससे क्या बन गया सैनिक। तो इस तरीके से हम सेना में एक प्रत्यय लगाकर सैनिक शब्द बना सकते हैं, ठीक है। बच्चों जो प्रश्न क्रमांक चार है वो है पथिक से कविता में कवि पथिक से क्या चाहता है। तो जो पथिक से कविता है बच्चों, उस कविता में कवि पथिक से क्या चाहता है, यानी जो व्यक्ति अपने लक्ष्य की ओर बढ़ रहे हैं उनसे कवि क्या चाहता है। तो इसका उत्तर होगा बच्चों, कवि पथिक से कहता है कि वे मार्ग में आने वाली बाधाओं से ना डरें और अपने लक्ष्य की ओर हमेशा अग्रसर रहें। इसका मतलब ये हुआ बच्चों, जो पथिक होते हैं, जो अपने लक्ष्य की ओर बढ़ रहे होते हैं, उनके मार्ग में बहुत सारी बाधाएं आती हैं और होता क्या है कि उन बाधाओं के डर के कारण बहुत से जो पथिक हैं वो अपना मार्ग बदल लेते हैं। तो उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, अपने मार्ग में निरंतर आगे बढ़ते रहना चाहिए और अपने लक्ष्य की प्राप्ति करना चाहिए। तो बच्चों जो प्रश्न क्रमांक पाँच है वो है कविता के आधार पर माँ यानी भारत माता मस्तकों की आहुति क्यों मांग रही हैं। तो इसका उत्तर होगा बच्चों, भारत माता मृतकों की आहुति इसलिए मांग रही हैं ताकि युद्ध की देवी को माला पहनाते समय मस्तकों की कमी ना पड़ जाए। अब बच्चों जो प्रश्न क्रमांक छः है वो है पथिक से कविता से हमें क्या प्रेरणा मिलती है। तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा, पथिक से कविता से कवि हमें यह प्रेरणा देना चाहता है कि यदि कोई व्यक्ति अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर है तो उसे सांसारिक समस्याओं का सामना साहस और विवेकपूर्ण करना चाहिए, ठीक है। मतलब इसका ये है कि यदि कोई व्यक्ति अपने लक्ष्य की ओर बढ़ रहा है तो उसके बाधा पथ में अनेक बाधाएं आएंगी बच्चों। तो उन बाधाओं का सामना किस तरीके से करना चाहिए, हमें साहस से करना चाहिए और विवेकपूर्ण करना चाहिए। इस तरीके से उन बाधाओं का सामना करते हुए हमें अपने लक्ष्य की प्राप्ति करना चाहिए। बच्चों इस पाठ का जो प्रश्न क्रमांक सात है वो है जीवन पथ पर चलते हुए पथिक को कौन-कौन सी बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है।
उन बाधाओं के सामने पथिक को क्या करना चाहिए, लिखिए। तो यहाँ पर बच्चों इस प्रश्न का उत्तर मैंने यहाँ पर लिख दिया, आप स्क्रीन पर से देखकर लिख सकते हैं इस प्रश्न का उत्तर। तो अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बारह के प्रश्न क्रमांक आठ को देखेंगे, ये है विफलता मिलने पर भी हमें क्या करना चाहिए। तो बच्चों विफलता मतलब हम किसी लक्ष्य की ओर बढ़ रहे हैं और हम उसमें फेल हो जाते हैं, यानी हम विफल हो जाते हैं, तो हमें क्या नहीं करना चाहिए, हमें हार नहीं मानना चाहिए। हार मानने का मतलब ये है कि हम हार मान के उससे चुप नहीं बैठना है, हमें क्या है दोबारा कोशिश करना है और हमें अपने लक्ष्य की प्राप्ति करना है। जब तक कोशिश करते रहना है जब तक हमें अपने लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। बच्चों जो बच्चों प्रश्न क्रमांक नौ है इस पाठ का, वो है किस स्थिति में मनुष्य कदम कदम पर अपने आप को घोर निराशा में पाता है। तो जब बच्चों स्थिति विषम हो और प्रतिकूल हो तो ऐसी स्थितियों में मनुष्य अपने आप को घोर निराशा में पाता है, यानी जो स्थिति है वो उसके खिलाफ हो, ठीक है, उसके विरुद्ध हो, तो इस स्थिति में मनुष्य अपने आप को घोर निराशा में पाता है। ठीक है, अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो जो प्रश्न क्रमांक दस है वो है यदि मैं सैनिक बन जाऊं, विषय पर अपने विचार निबंध या कविता के रूप में लिखिए। तो इसका उत्तर होगा यदि मैं एक सैनिक होता तो मैं अपने देश की सेवा दिल से करता, मैं अपने देश के दुश्मनों से अपने देश की रक्षा अपने प्राणों का बलिदान देकर भी करता। तो जाहिर सी बात है बच्चों, जो देश का हर एक सैनिक है वो पूरे दिल से अपने देश की सेवा करता है। जब वो देश की सेवा करता है उसी के बलबूते पर हम अपने देश में सुरक्षित महसूस करते हैं। ठीक है, चाहे उसके लिए अपने उसे प्राणों का बलिदान क्यों ना देना पड़े, फिर भी वो अपने देश के दुश्मनों से अपने देश की रक्षा करके ही रहता है। ठीक है बच्चों, तो हर एक देश के सैनिक का ये कर्तव्य होता है। तो इसी प्रश्न के उत्तर के साथ बच्चों हमारी ये वीडियो कंप्लीट होती है। I think ये वीडियो आपको हमारी ये पसंद आई होगी, और यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो बच्चों वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपसे मिलते हैं अपने अगली वीडियो।